देश में बीते एक दिन में कोरोना संक्रमण से बावन मरीजों की मौत हुई। इस दौरान 1335 नए मामले सामने आए। वहीं 1918 मरीजों को छुट्टी दे दी गई। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार बावन मरीजों की मौत होने से मृतकों की संख्या बढ़कर पाँच लाख इक्कीस हजार एक सौ इक्यासी हो गई। इलाज करा रहे मरीजों की संख्या संक्रमण के कुल मामलों का शून्य दशमलव शून्य तीन प्रतिशत है, जबकि कोविड नाइन्टीन से स्वस्थ होने वाले मरीजों की राष्ट्रीय दर अट्ठानवे दशमलव छिहत्तर प्रतिशत है। भारत में कोरोना के मामलों में लगातार कमी आ रही है। इसी को देखते हुए महाराष्ट्र की उद्धव सरकार ने राज्य में लागू सभी कोरोना प्रतिबंधों को हटाने का फैसला किया। महाराष्ट्र में गुरुवार को हुई कैबिनेट की बैठक पर इस पर मोहर लगा दी गई। वहीं आपको बता दें, स्वास्थ्य मंत्री राजेश टोपे ने इसकी जानकारी देते हुए बताया कि 2 अप्रैल से राज्य में फेस मास्क पहनना स्वैच्छिक होगा, यानी अब ये जनता पर निर्भर करता है कि वो मास्क पहने या ना पहने। पश्चिम बंगाल में कोविड नाइन्टीन की स्थिति में काफी सुधार होने के बीच राज्य सरकार ने गुरुवार को कोरोना को लेकर सभी सभी प्रतिबंधों को हटा दिया है। यह आदेश गुरुवार आधी रात के बाद से लागू किया गया। वहीं आपको बता दें, सरकार द्वारा जारी अधिसूचना में ये कहा गया कि पहले के आदेशों के आधार पर लागू कोरोना प्रतिबंधों को वापस ले लिया गया है। हालांकि मास्क पहनने और साफ सफाई पर सख्ती जारी रहेगी। पश्चिम बंगाल में मार्च 2020 में महामारी की चपेट में आने से लगभग दो साल बाद प्रतिबंधों को वापस लिया गया। फिलहाल बात करेंगे जनपद सहारनपुर की, तो आप सभी जनपद वासियों के लिए खुशखबरी है। जी हाँ, जनपद सहारनपुर एक बार फिर से पूरी तरह से कोरोना मुक्त हो गया है। ना ही जनपद में सक्रिय केस की कोई संख्या है, यानी कि सक्रिय केस फिलहाल शून्य है और बीते 24 घंटे के दौरान एक भी मरीज में संक्रमण की पुष्टि नहीं हुई। इसीलिए आप सभी लोगों को अभी भी बेहद सावधानी बरतने की आवश्यकता है। फिलहाल आज के लिए इतना ही। एक बार फिर हाजिर होंगे लेटेस्ट अपडेट के साथ। आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा, अपने विचार हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा।